हम्म,
जो ऑटो का जो भूमिका होता था पहले, अब उसी किराए में अब कार पे आदमी सफ़र करेंगे।
हम्म, अच्छा।
2016 में Saharsa से स्टार्ट किए थे और आर्या गो आर्या बेटी का नाम है और उस बेटी के जन्म के छः महीना बाद ही इस कंपनी को हम स्टार्ट किए थे।
हाँ। अच्छा अच्छा।
जनरली क्या करते हैं, रेंट लेते हैं, आवरली रेंट लेते हैं। जैसे छोटा गाड़ी है, साठ रुपये पर आवर उसका रेंट है।
हम्म हम्म हम्म
बाकी फ्यूल और मेंटेनेंस और ड्राइवर का चार्ज पर किलोमीटर होता है। सपोज दैट अगर आप फैमिली के किसी मेंबर को भी घर से कहीं भेज रहे हैं ना अकेले, तो आप अपने मोबाइल पे जब तक वो डेस्टिनेशन नहीं, डेस्टिनेशन तक जब तक वो नहीं पहुँचे हैं, तब तक आप अपने मोबाइल पे देख सकते हैं।
हम्म हम्म हम्म, चाहे तो जान सकते हैं कि कहाँ पहुँचे। हम्म हम्म
वो वहाँ ड्रॉप हो गए, आपको एक्सेस हट जाएगा।
हम्म
अगर राइड कंफर्म हो गया,
हम्म नंबर गाड़ी का अगर कस्टमर को नंबर मिल गया गाड़ी का।
नहीं नंबर नहीं भी गया तो कोई बात नहीं। अगर राइड आप अगले एक सप्ताह बाद का बाद का प्लान है, शेड्यूल किया और वो कंफर्म हो गया, तो किसी भी स्थिति में वो राइड कैंसिल नहीं जाएगा, कुछ भी हो जाए।
हाँ। अच्छा शेड्यूल किए। हाँ। कुछ भी हो जाए बहाना नहीं मारिएगा कि गाड़ी नहीं मिल रहा है।
कोई Saharsa और Darbhanga का जो पहले तीन हजार रुपये किराया आता था, उसको सोलह सौ रुपये कर दिया।
नए आधुनिक लड़कों के ऐतिहासिक जब प्रमाणिक लिखा जाएगा तो ये लिखा जाएगा कि एक दिलखुश आया और किसी Darbhanga के छोटे से ऑफिस में किसी आर्या गो को शुरू किया। ये लिखा जाएगा कि पटना से प्रशांत राय इस ऑफिस को इसलिए देखने आए थे क्योंकि बिहार में जब संभावनाओं की बात होती है तो ऐसे नौजवानों का जिक्र करना जरूरी है। ये लिखा जाएगा कि ऐसे लड़के जब आते हैं और कहते हैं कि हम भी बिहार को आधुनिक बनाएंगे, तब सरकारें और लोग इनका साथ क्यों नहीं देते हैं। ये भी लिखा जाएगा कि इन लड़कों ने सिर्फ इतनी कोशिश भर की है कि बिहार सच में आधुनिकता के वो पैमानों पर पहुंच जाए जिस आधुनिकता के पैमानों पर वो सो कॉल्ड तथा कथित बड़े शहर दिल्ली और बंबई बैठे हुए हैं। अब औपचारिकता के लिए नमस्कार, मेरा नाम प्रशांत राय है, आप जनता जंक्शन देख रहे हैं। Ola, Uber, बहुत सारी कैब्स का नाम आपने सुना होगा। Ola और Uber ने कोई पैसा नहीं दिया है, यहाँ पे क्लियर कर दे रहे हैं। Arya Go ने हमें इसलिए बुलाया है ताकि हम उनके startup को दिखा सकें, आपको ये समझा सकें कि जो देशी शब्द के प्रचलन में मोदी जी के बोलने के बाद जो शब्द आया और लोकल और फॉर वोकल हम ये कहते हैं, तब हमें इन जैसे लड़कों का सपोर्ट करना चाहिए। दिलखुश आइए, ये दिलखुश है, cab service देते हैं। अभी बिहार के छह जिलों में cab service दे रहे हैं और बड़े घमंड के साथ अपने ऑफिस में बैठकर हमको ये बता रहे थे कि हमारे पास कैंसिलेशन का कोई ऑप्शन नहीं है प्रशांत भाई। वो ये भी बता रहे थे कि जब कोई बेटी पैदा होती है तो हम उनको फ्री में राइड देते हैं। वो ये भी बता रहे थे कि जब Saharsa के स्टेशन पर कोई आर्मी का जवान आता है तो घर तक उसको फ्री में छोड़ने इनकी Cab जाती है। लेकिन इनकी चिंता सिर्फ इतनी है कि बिहार के लोगों ने इनको अब तक अपनाया क्यों नहीं है। शुरुआत कैसे हुई Arya Go?
2016 में Saharsa से स्टार्ट किए थे और आर्या गो आर्या बेटी का नाम है और उस बेटी के जन्म के छः महीना बाद ही इस कंपनी को हम स्टार्ट किए थे।
हाँ। अच्छा अच्छा। हम्म, हम्म।
तभी Saharsa, सुपौल, मधेपुरा, Darbhanga और मधुबनी में सर्विस दे रहे हैं और कोशिश में है पूरे बिहार जल्द से जल्द इसको लेके जाएं।
हम्म। तो ऑफिस इतना बढ़िया बना लिए हैं, तो मान लीजिए कि ये बात बताइए कि बिहार आके बिहार में काम कर रहे हैं, पूरा फुल टाइम काम कर रहे हैं, ऑफिस भी बढ़िया ही लग रहा है देखने में, तो दिक्कत कहाँ है? अपना नहीं पाया लोग या लोग समझ नहीं पाया आपके प्लान को?
देखिए, सबसे बड़ा चीज़ है जो पहले से जो प्रथा यहाँ पे चला आया है, हम लोग ट्रांसपोर्टेशन सेगमेंट में है, तो पहले से जो यहाँ पे प्रथा है वो प्रचलन था आ, लोगों के मन में रेंट वाला, हज़ार रुपये ग्यारह सौ रुपये दीजिए, फ्यूल दीजिए, फिर गाड़ी यूज कीजिए। हम लोग का कॉन्सेप्ट ही अलग है। जो ऑटो से जो काम लोग करते थे, टेम्पू बुक करके स्टेशन जाना, अपने परिचित के यहाँ जाना, मायके जाना, कहीं भी जाना, तो उसको अब हम लोग कार पे ले रहे हैं। तो थोड़ा सा लोगों को समझने में टाइम लग रहा है।
हम्म।
जो ऑटो का जो भूमिका होता था पहले, अब उसी किराए में अब कार पे आदमी सफ़र करेंगे।
हम्म। अच्छा अच्छा।
तो जो पहले वाला कॉन्सेप्ट था लोगों के माइंड में, तो लोगों को लगता है भाई कार पे बैठेंगे वही हज़ार रुपये लगेगा, वही तेल लगेगा।
हाँ। हम्म। हम्म।
यहाँ लोगों को यही बताना चाह रहे हैं यहाँ पे वो हज़ार रुपये और पंद्रह सौ रुपये वाला कॉन्सेप्ट कुछ भी नहीं। आप अगर एक घंटा के लिए यूज करते हैं तो आपको एक घंटा का ही पे करना हो।
हम्म।
क्योंकि हम लोग जनरली क्या करते हैं, रेंट लेते हैं, आवरली रेंट लेते हैं।
अच्छा।
जैसे छोटा गाड़ी है साठ रुपये पर आवर उसका रेंट है, बाकी फ्यूल और मेंटेनेंस और ड्राइवर का चार्ज पर किलोमीटर होता है।
हम्म। हम्म।
तो जो बाहर में भी पहले लोग फ्यूल कॉस्ट देते थे, तो हम लोग फ्यूल कॉस्ट लेते हैं और साठ रुपये पर आवर गाड़ी का रेंट लेते हैं। तो थोड़ा सा कॉन्सेप्ट अलग है। पहले जो गाड़ियाँ थी वो कमर्शियल नंबर की नहीं होती थी, प्राइवेट नंबर की गाड़ी होती थी, वो उसमें कस्टमर इंश्योर नहीं है या जो ड्राइवर है जो उसको चला रहा है।
हम्म। हम्म।
आप हम लोग अभी थोड़ा सा टैबलेट खाते हैं तो डॉक्टर से पूछते हैं, बस जिस ड्राइवर के साथ सफ़र कर रहे हैं वो एक्सपीरियंस्ड है कि नहीं है, उसके पास लाइसेंस है कि नहीं है, कितने लोग इस चीज़ को वेरीफाई करते हैं।
हम्म।
आते हैं, बैठ जाते हैं, चले जाते हैं। हम लोग हर चीज़ को देखते हैं, ड्राइवर का अनुभव कितना है, कितना दूर तक पहले वो गाड़ी चलाया, उसका एक्सपीरियंस क्या रहा है, उसके पास ड्राइविंग लाइसेंस है या नहीं, पुलिस वेरिफिकेशन कराते हैं उसका कैरेक्टर को लेके।
हम्म।
उसके बाद सबसे बड़ा चीज़ है जो जो कैब पे कस्टमर बैठते हैं वो कैब को हम लोग मॉनिटर करते हैं, ट्रैक करते हैं जीपीएस सिस्टम से।
हम्म।
सपोज that अगर आप फैमिली के किसी मेंबर को भी घर से कहीं भेज रहे हैं ना अकेले, तो आप अपने मोबाइल पे जब तक वो डेस्टिनेशन नहीं, डेस्टिनेशन तक जब तक वो नहीं पहुंचे हैं तब तक आप अपने मोबाइल पे देख सकते हैं।
हम्म। हम्म। चाहे तो जान सकते हैं कि कहाँ पहुँचे। हम्म।
वो वहाँ ड्रॉप हो गए, आपको एक्सेस हट जाएगा।
हम्म।
तो फीचर्स भी दे रहे हैं, सुरक्षा सुरक्षा का भी पुख्ता इंतजाम रखे हैं और जो ड्राइवर है उसको भी स्किल्ड कर रहा है। पहले वाला वो कॉन्सेप्ट नहीं है, ड्राइवर गाड़ी पे बैठा हुआ है, गुटखा खा के थू थू कर रहा है, या कोई आ, सामने से कोई गाड़ी वाला आया और उसका गलत बिहेवियर देख के ये भी उसको चार गो गाली सुना दिया, फलनवा ऐसे ऐसे।
हम्म।
तो ये सब चीज़ को हम लोग चेंज कर रहे हैं, थोड़ा सा इसको कॉर्पोरेट वाला फीलिंग दे रहे हैं। और
और लग रहा है कि इस मतलब सफलता के करीब पहुंचेंगे बिहार में?
ज़रूर लगता चार साल पिछले चार साल का हम लोग का जर्नी है और तीन साल तो हम लोग को Saharsa में, चूँकि पहले हम लोग कैब समझा नहीं पाते थे लोगों को, हमको अभी भी बहुत सारे कस्टमर का कॉल आता है वो कैब नहीं कैफ़े बोलते हैं।
हाँ,
तो पहले तो ये समझाने में लगा कैब होता क्या है, तो अब लेकिन अब ठीक है।
हम्म। होता क्या है? हाँ, हाँ।
अभी जो हम लोग का जो Saharsa, सुपौल, मधेपुरा, इवन Darbhanga हम लोग आए हैं, दो महीना नहीं हुआ है, जो वॉल्यूम यहाँ पे हम लोग को दिख रहा है तो हम लोग संतुष्ट है। लेकिन हम लोग को कुछ और करना, हम लोग चाह रहे हैं पूरे बिहार में इसको लेके चलें और हर एक मंथ कोई नया शहर को टारगेट करें।
हम्म। बुकिंग कैसे होता है?
बुकिंग मोबाइल एप्लीकेशन है प्ले स्टोर पे, Arya Go cab, Arya Go cab, उसको डाउनलोड करके रजिस्टर करिए, अपना डेस्टिनेशन डालिए, एस्टिमेटेड फेयर दिखाएगा, आप बुक कर लीजिए या शेड्यूल कर लीजिए।
आर्या गो के नाम से? अच्छा। हम्म। हम्म।
हेल्पलाइन नंबर भी है, हेल्पलाइन नंबर पे भी कॉल करेंगे, वही ऐप पे ही हेल्पलाइन नंबर दिया हुआ, कॉल करेंगे तो कॉल पे भी बुकिंग हो जाएगा, दोनों ऑप्शन है। और सबसे बड़ा चीज़ है, ये हम लोग का ही दावा है, अगर राइड कंफर्म हो गया,
हम्म। हम्म। नंबर गाड़ी का अगर कस्टमर को नंबर मिल गया गाड़ी का।
नहीं नंबर नहीं भी गया तो कोई बात नहीं, अगर राइड आप अगले एक सप्ताह बाद का बाद का प्लान है, शेड्यूल किया और वो कंफर्म हो गया, तो किसी भी स्थिति में वो राइड कैंसिल नहीं जाएगा, कुछ भी हो जाए, कोई कुछ भी नया गाड़ी निकालना पड़े दे देंगे, मार्केट से पाँच हज़ार रुपये रेंट पे करके लेना पड़े दे देंगे, क्योंकि हम लोग कंफर्म तभी करते हैं जब हम अपना अवेलेबिलिटी चेक करते हैं जो हमारे पास कितना है, तो उस हिसाब से जो राइड कंफर्म हुआ कैंसिल नहीं हुआ।
हाँ। अच्छा, शेड्यूल किए। हाँ। कुछ भी हो जाए, बहाना नहीं मारिएगा कि गाड़ी नहीं मिल रहा है, ट्रैफिक ज्यादा है। अच्छा। हम्म।
दूसरा सबसे बड़ा चीज़ है, जो ड्राइवर बुक नाउ में अगर राइड एक्सेप्ट करता है, कस्टमर को कहीं जाना हो, दो किलोमीटर जाना हो, दो सौ किलोमीटर जाना हो, तो उसके पास भी कैंसिल का कोई ऑप्शन नहीं है। और जब तक कोई ऑप्शन नहीं दिए हैं, कस्टमर अगर चाहेंगे तो राइड कैंसिल होगा, नहीं तो ड्राइवर को नहीं हो वो राइड कंप्लीट कराना है।
अच्छा, ड्राइवर को कैंसिल का ऑप्शन दिया ही नहीं है। बहुत शानदार।
तो ये चीज़ जो है, जो सिक्योरिटी, ये कुछ अलग कर रहा है हम लोग। और सबसे बड़ा चीज़ है, बिहार में कोई वन वे नहीं कर रहा है, हम लोग वॉल्यूम बढ़ते जा रहे हैं, हम लोग हर एक रूट को वन वे करते जा रहे हैं।
हम्म। वन में समझाइए।
वन वे हो गया। अभी का कॉन्सेप्ट क्या है ना, जो अगर हम कहीं जाएंगे तो जाने आने दोनों साइड का किराया लगता है, क्योंकि ईंधन तो जलती है गाड़ी में।
हाँ। बिल्कुल।
तो अभी हम लोग क्या किए, जो Saharsa और Darbhanga, चूंकि Saharsa मेरा पहले से फंक्शनल है, Darbhanga हम लोग लॉन्च किए, तो अभी हमारे पास क्राउड है।
हम्म।
हम क्या किए, जो Saharsa और Darbhanga का जो पहले तीन हज़ार रुपये किराया आता था उसको सोलह सौ रुपये कर दिए। एक साइड से कोई और कस्टमर पे करते हैं, दूसरे साइड से कोई और कस्टमर पे करते हैं। गाड़ी वाले को भी प्रॉफिट निकल गया, जिसका जितना आना था उनको उतना आ गया, और कस्टमर को भी जो पहले लागत एक्सपेंस आता था उसका फिफ्टी परसेंट हो गया। नेक्स्ट रूट हम लोग पटना को सेलेक्ट कर रहे हैं, बहुत जल्दी पटना हम लोग करेंगे। जो चार हज़ार रुपये अभी पटना जाने आने में खर्च होता है लोगों को, जाने में यहाँ से एयरपोर्ट जाए कहीं भी जाए पटना, वो एक्सपेंस दो हज़ार रुपये के आसपास आएगा। इस पर हाँ, उस पर वर्क हम लोग कर रहे हैं और थोड़ा सा वॉल्यूम बढ़ते ही हम लोग को, चूँकि गाड़ी तो ईंधन से चलती है, जाहिर सी बात है हम तभी आपको कर पाएंगे जब हमारे पास वॉल्यूम रहे, हमारे पास उधर से कोई कस्टमर मिल जाए तो ही हम करेंगे।
वन साइड पे काम करने लगे। हम्म। हम्म।
तो इस चीज़ पे काम चल रहा है और बहुत जल्दी इसको करेंगे।
आइए अब आप मेरे पीछे पीछे चलेंगे, हम थोड़ा देखेंगे आपके यहाँ क्या क्या है। भाई साहब से पूछे हैं तो ये बोले हैं कॉल सेंटर है, यहाँ से फोन उनके आता है। फोन उनका करता है लोग, थोड़ा पूछा जाए लोगों से। ये कॉल सेंटर है, यहाँ से लोग फोन करते हैं। आर्या को लिखा हुआ क्या करती हैं आप?
यहाँ पे कॉल रिसीव करते हैं, बुकिंग करते हैं।
अरे कॉल रिसीव जो हेल्पलाइन नंबर पे कॉल आता है।
जी।
अच्छा, कहाँ घर है आपका?
बेलादुल्ला।
इधर ही है।
जी।
तो कैसे नौकरी मिला यहाँ पे?
आइए दिलखुश जी इधर आइए। कैसे नौकरी मिला आपको इधर?
यहाँ के ऑनर के थ्रू।
अच्छा क्या सर रोजगार भी देते हैं आप?
आ, हाँ, हम लोग का
डायरेक्टली और इनडायरेक्टली कितना लोग को आप रोजगार दे दिए होंगे बिहार में?
लग लगभग 300 तो कैब ड्राइवर है, लगभग 300 310 cab ड्राइवर है और उसमें 200 ऐसे हैं जो जिनका ऑनर भी है उसमें, मतलब ड्राइवर को भी रोजगार मिला और ऑनर को भी रेवेन्यू मिला।
तीन सौ खाली cab ड्राइवर है, ठीक। हाँ ऑनर को मिला पाँच सौ हो गया तो।
500 उधर हो गया और हमारे अपने वर्किंग टीम में लगभग 20-22 लोग हैं जो Darbhanga रीजन में, Saharsa रीजन में, सुपौल रीजन।
उम्र क्या है आपकी?
Twenty seven.
ट्वेंटी तीस थर्टीज में घुसने वाले हैं। तीस साल का एक लड़का 522 लोग को रोजगार देने का घमंड रखता है और हम कहते हैं कि हमारे बिहार में कुछ नहीं है। अच्छा कहाँ आपकी पढ़ाई लिखाई कहाँ तक हुई है?
सर बीकॉम पार्ट वन में है अभी हम।
अच्छा चलिए एक एक और पक्ष है लड़कियों के काम करने का। तो कितने बजे आती हैं सुबह आप?
नौ साढ़े नौ में।
तंग करते होंगे आपको बहुत ही।
नो।
अरे झूठ मत बोलो।
नो।
कुछ ना कुछ तंग करते होंगे सही में।
नो। नहीं जी सर बहुत अच्छे।
सैलरी टाइम मिलता है?
हाँ जी।
झूठ बोल रही है इस बात को।
No sir.
अच्छा आइए। इधर उधर उस लड़का से मिले हम, इनका ब्याह नहीं हुआ एक्चुअली। बिहार के हैं तो ब्याह में बहुत इंटरेस्ट है हमको, हमारा भी नहीं हुआ, हम भी करेंगे बहुत जल्दी। क्या नाम है वो?
अवधेश मिश्रा।
आईटी देखते हैं आप?
हाँ पूरा आईटी है।
हाँ, और आपको कहाँ से भागा के लाए वो?
दिल्ली से एच में।
दिल्ली से। दिल्ली में नौकरी कर रहे थे, तो क्या क्या झूठ बोले आपको बुलाने से पहले यहाँ पे बताइए।
झूठ नहीं बोले एक्चुअली वो मेरा चाइल्डहुड फ्रेंड है और वो कुछ करना चाहता है बिहार के लिए तो एज अ फ्रेंड और एज अ बिहार के बिहार होने के वजह से मेरा भी कुछ रिस्पॉन्सिबिलिटी बनता था।
हाँ हम्म, आते
तो नहीं अगर हम कि, कि कहीं भी करेंगे जॉब करेंगे तो किसी के अंदर में ही ऑर्डर के हमारे अंदर स्किल है और वो कोई और यूटिलाइज कर रहा है जो कि अपना एम्प्लॉयमेंट बढ़ा रहा है।
तो चले आए आप। हम्म हम्म हम्म
ज़्यादातर हम लोग काम जो यूएस के लिए यूके के लिए कर रहे थे अगर इंडिया में इस टाइप का वो एनवायरनमेंट अगर प्लेटफॉर्म मुझे दे रहा है तो क्यों ना उसमें हम भी आके हमारी अगर कंट्रीब्यूशन होने से कुछ एक नया मतलब मैसेज आता है एक नया एम्प्लॉयमेंट और तो इसलिए।
हम्म हम्म सेटिस्फाइड है यहाँ काम करके?
हंड्रेड परसेंट।
क्या भविष्य दिखता है आपको बिहार में आर्या गो के थ्रू
भविष्य भविष्य आर्या के थ्रू ये दिखता है जो हम एक बहुत बड़ा मतलब एमएनसी आगे जाके बन सकते बनाएंगे।
बनाएंगे? चलिए ये है आर्या गो का कॉलिंग सेंटर और यहाँ छह लोग काम करते हैं। अब आएंगे दिलखुश जी से बात करेंगे थोड़ी सी और। आइए बाहर आइए, इधर आइए। हाँ, अब आएंगे दिलखुश जी के ऑफिस में और यहाँ पर मतलब एक बहुत क्लीशे सा लाइन है कि कौन कहता है कि बिहारी लौंडा का ऑफिस अच्छा नहीं हो सकता। भाई साहब यहाँ दिखाइए, mister Dilkhush Kumar founder and CEO. ये सब दिखाते हैं उनको बहुत अच्छा लगता है क्योंकि जब हम बिहार घूमते हैं और आप बैठे ना, हम चाहते हैं कि आप बैठे, और जब आप बिहार घूमते हैं और ऐसे लड़के और लड़कियों से मिलते हैं जिन्होंने ये बीड़ा उठाया है कि वो बिहार को समृद्ध करेंगे अपने अपने हुनर के हिसाब से, तो बहुत अच्छा लगता है। स्टार्टअप के लिहाज से सरकार का कोई हेल्प
हाँ, 2018 में स्टार्टअप बिहार में सिलेक्शन हुआ था और उसमें कुछ सीड फंड मिला था, दस लाख का सीड फंड था, तो उसमें हम लोग एक पार्ट ही लिए हैं, तीन पार्ट पड़ा हुआ है, फ़ोन भी आ पड़ा हुआ है, फ़ोन भी आ रहा है उठाने के लिए, बट हम लोग को लगता है नहीं अभी अब ज़रूरत नहीं है, क्योंकि वो भी लायबिलिटी है और हम नहीं चाहते हमारी कंपनी लायबिलिटी में जाए।
क्या मिला उसके थ्रू? क्यों तीन क्यों? चलिए अभी बताइए कि मानिए कि आप सेटअप तो कर लिए, काम भी ठीक ठाक से कर रहे हैं, रिस्पॉन्स कैसा दिखता है बिहार के लोगों का?
ठीक है, अब चीज़ें बदल रहा है, अब लोगों का मानसिकता भी बदल रहा है।
हम्म
अब लोग यहाँ पे पैसा नहीं सर्विस देखने लगे हैं। कोई भी प्रोडक्ट भी अगर खरीदते हैं तो उसका गुणवत्ता देख रहे हैं, जो गुणवत्ता, अच्छी गुणवत्ता वाली मिलनी चाहिए, तो रिस्पॉन्स भी अच्छा मिल रहा है लोगों का।
चलिए एक बार वहां दिखा दीजिए शाम्भवी। दिलखुश बिहार गौरव से सम्मानित बनगांव के दिलखुश को पीएम मोदी देंगे सफलता के टिप्स। नाम और काम दोनों से खुशी देता है दिलखुश टैक्सी वाला। ये वो तमाम पोस्टर्स हैं जो आ, मतलब अखबार में छपे हुए कटिंग्स आप कह लीजिए, अगर मैं सही बहुत होना चाहूँ तो, जो लगे हुए हैं। ये दिलखुश थे founder एंड CEO Arya Go के। ऐसे लोगों को कवर करना मेरा कर्तव्य है ताकि ये लोग आगे बढ़ सके, इन पर आपका नजर जाए। और अगर आप भी Darbhanga में हैं, Saharsa में हैं और कहाँ कहाँ जी?
मधेपुरा, मधेपुरा, सुपौल, Darbhanga, मधुबनी, Saharsa.
हाँ, तो अगर आप यहाँ पर हैं और आप चाहते हैं कहीं सफर करना तो आर्या गो करिए। इनका टैगवर्ड है सफर भरोसे का। बाकी अगर इनसे कोई शिकायत हो तो ये भी इनसे करिएगा और ये बताइएगा कि ये क्या किस किस चीज़ों में सुधार सकते हैं। मेरा नाम प्रशांत राय है, अभी हम Darbhanga में हैं, कैमरे के पीछे शाम्भवी शर्मा खड़ी हैं। आप जनता जंक्शन देख रहे थे, बहुत बहुत धन्यवाद।